इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Duolin Rotacap का इस्तेमाल क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर यानी कि एक फेफड़े का विकार जिसमें फेफड़ों में हवा का प्रवाह अवरुद्ध हो जाता है, के इलाज के लिए किया जाता है। यह वायु मार्ग की मांसपेशियों को आराम देने और सांस लेने में आसान बनाने में मदद करता है। यह खांसी, घरघराहट और सांस की तकलीफ से राहत देता है। आपका डॉक्टर आपको बताएगा कि आपको कितनी बार अपने इन्हेलर का उपयोग करने की आवश्यकता है। इस दवा का प्रभाव कुछ दिनों के बाद ध्यान देने योग्य हो सकता है, लेकिन कुछ हफ्तों के बाद ही अधिकतम तक पहुंच जाएगा। प्रभावी होने के लिए इस दवा का नियमित रूप से उपयोग किया जाना चाहिए, इसलिए इसे लेते रहें, भले ही आपको कोई लक्षण न हो। इसका मतलब है कि यह अपना काम कर रहा है। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका सीओपीडी खराब हो सकता है। सांस की अचानक कमी को दूर करने के लिए इस दवा का उपयोग नहीं किया जाना चाहिए। अगर अचानक सांस लेने में तकलीफ होती है तो अपने बचाव इन्हेलर का इस्तेमाल करें। इस दवा से लाभ प्राप्त करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि आपको अपनी इन्हेलर तकनीक सही लगे, अन्यथा यह भी काम नहीं करती है। सबसे आम दुष्प्रभाव मुंह में सूखापन, सांस की तकलीफ, खांसी, कपकपी, सिरदर्द, धड़कन और मांसपेशियों में ऐंठन है। यदि आप वहां पहुंचें तो इसे लेना बंद न करें, बल्कि अपने डॉक्टर से बात करें। आप अपने मुंह और गले को पानी से धोकर या अपने इन्हेलर का उपयोग करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके इनमें से कुछ लक्षणों को रोक सकते हैं। अन्य दुर्लभ दुष्प्रभाव हैं जो गंभीर हो सकते हैं। अपने डॉक्टर से बात करें यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको किडनी या लीवर की कोई बीमारी है, ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक लिख सके। अपने डॉक्टर को भी बताएं कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।